नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों Deja Vu के बारे में। Deja Vu ये जो शब्द है, अगर आपने कभी सुना नहीं होगा तो उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि Deja Vu ये जो शब्द है वो फ्रांसीसी शब्द है और इसका जो अर्थ है वो ये है कि पहले से देखा हुआ। और Deja Vu उस बात को कहा जाता है कि जैसे रोज़ के जीवन में जीते समय कभी-कभी हमारे साथ कुछ ऐसी घटना हो जाती है या फिर बहुत लोगों के साथ ऐसी कुछ घटना हो जाती है कि उसको देखने के बाद उनको ये लगता है कि ये मेरे साथ पहले भी घटा था। किसी एक नई जगह पे हम जाते हैं फिर भी हमें लगता है कि ये जगह तो मुझे शायद पहले से पता है, एकदम क्लियर नहीं पता चल रहा, लेकिन फिर भी मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि मैं पहले भी यहाँ पर आया हूँ। कुछ कोई इंसान हमें कुछ कहता है समझो, तो कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि हाँ ये शायद पहले भी मेरे साथ हुआ था, मतलब वो एकदम नया उस वक्त नहीं लगता और हम इतने श्योर होते हैं कि नहीं ये पहले भी मैंने मतलब मेरे साथ कुछ घटा है, लेकिन वो समझ नहीं आ रहा। वो सारी चीज़ों में हम थोड़े से संग्रम में पल पड़ जाते हैं, तो इसको Deja Vu ऐसे कहा जाता है। Deja Vu के बारे में मतलब और भी कुछ ऐसी बातें हैं, रोचक बातें जो हम मतलब और भी इसमें मतलब वीडियो में देखेंगे दोस्तों। Deja Vu ये जो बात है जिसको मतलब इसको जो लोग मानते हैं वो ये कहते हैं बहुत बार कि हम मतलब बहुत बार जीवन लेते हैं पृथ्वी पर, इसलिए आज मेरे साथ समझो कोई घटना हो रही है हमारे साथ, तो वो अगर घट रही है तो वो पहले भी किसी एक जमन जीवन में हमारे साथ घटी होगी और इसलिए आज जो हमारे जीवन में बातें हो रही है वो उसका जो संबंध है पहले के जीवन से है, इसलिए हमें ये लगता है कि ये Deja Vu हो सकता है, मतलब पहले भी उस तरीके से घटना हुई थी और इस समय भी, भी वो फिर से घटना हो रही है। इसको कुछ लोग पुनर्जन्म से इस तरीके से जोड़ के देखते हैं। अगर हम आत्मलोक का ज्ञान देखें दोस्तों तो इसको इस तरीके से भी जोड़ के कुछ लोग देखते हैं कि जैसे आपको पता होगा कि आत्मा मतलब जब हम इस दुनिया में आते हैं तब हमारे साथ क्या-क्या चीज़ें होनी है, ये सारी जो बातें हैं उस आत्मा को पहले पता होती है और इसमें उसके सामने जो भी चीज़ें आने वाली है उसको ज़्यादातर पता मतलब बातें पता होती है। तो वही चीज़ें जब उसके सामने अब आती है मतलब रियलिटी में, तब उसको ये लगता है कि हाँ ये शायद मैंने देखा था इसलिए मुझे उस तरीके से लग रहा है। Deja Vu का मेरे भी मतलब कोई छोटे मोटे ही मुझे थोड़े से अनुभव हुए दोस्तों, कोई बड़ा तो नहीं हुआ कि किसी जगह पे मैं गया और फिर से मुझे लगा कि मैं आया हूँ, ऐसे तो नहीं हुआ मेरे साथ। लेकिन समझो मैं रोड पे चल रहा हूँ, एक बार मेरे साथ ऐसे ही हुआ कि मैं एक क्रॉस करके रोड से जा रहा था और उसमें कोई एक इंसान मेरे पीछे से ऐसे बाइक से चला गया और सामने वाला एक इंसान दूसरे एक इंसान को ज़ोर से पुकार रहा है। और मैं आपको सच बोलूँ तो वो जो पल था वो एकदम श्योर था कि मेरे साथ ऐसा कुछ तो हुआ था कि राकेश राकेश ऐसा कोई तो कुछ चिल्ला रहा था। और वो बात एकदम मुझे आज भी याद है कि कुछ चीज़ें मतलब वो तो मुझे पूरा श्योर था कि ये तो पहले भी हुआ है। मतलब ऐसी छोटी-मोटी कुछ बातें होती है कि जो हमें शायद लगती है कि ये पहले भी हुई है, अब ये इसका जो संबंध था वो पुनर्जन्म से था या फिर क्या था मुझे सच में नहीं पता।
लेकिन एक छोटी सी बस बात बोला और भी कुछ ऐसे मतलब छोटी मोटी जैसे आपको ये बात कही वैसे भी मुझे थोड़ा सा लगा, अगर आपको भी लगा हो तो आप ज़रूर कमेंट में कहना, क्योंकि ऐसी जो बातें हैं थोड़ा सा हम मतलब इसको अलग भाव से देखते हैं, क्योंकि ऐसे रोज़ मतलब रोज़ हम रास्ते क्रॉस करते हैं या फिर रोज़ अपने रास्ते से चले जाते हैं, चलते रहते हैं, लेकिन फिर भी एक कोई एक किस्सा ऐसे लग जाता है कि नहीं ये तो शायद पहले भी हुआ था। तो इस तरीके से लोगों को कभी कभी होता है, तो इसको ही उस परिभाषा में, एक अलग परिभाषा में Deja Vu ऐसे कहा जाता है। और इसका विरोध करने वाले भी बहुत सारे लोग हैं, जैसे कोई भी हो, पास्ट लाइफ रिग्रेशन हो, ऑटोमेटिक राइटिंग हो, इसको भी कुछ लोग विरोध करते हैं कि इसको साइंटिफिकली ये करो वगैरह। तो इसका जो विरोध करने वाले जो लोग हैं उनका ये कहना होता है कि ये जो बात है जैसे Deja Vu, जैसे हमें लगता है कि ये पहले भी हो चुका है, तो वो लोग ये कहते हैं दोस्तों, वो अपनी परिभाषा जो है वो इस तरीके से कहने की कोशिश करते हैं कि हमारा जो दिमाग है बहुत सारे सेल्स, उसमें करोड़ों सेल्स होते हैं और इसमें कभी-कभी बहुत सारी जो चीज़ें हमारे साथ घटती है, बस हमें लगता है कि वो शायद पहले भी हुई है, मतलब वैसा जो सेल है वो हमें वैसे कुछ दिशा दिखाता है, बाकी इसमें कुछ भी सच्चाई नहीं है। और वो लोग ये भी कहते हैं कि जैसे हम किसी एक जगह पे गए हैं और वहाँ पर फिर से जाने के बाद वो जो सारी यादें हैं वो हमारे दिमाग में उसी तरीके से छप जाती है और वहाँ पर कोई एक इंसिडेंट छोटी भी हो तो उनको ये लगता है कि ये पहले भी हुआ है। मतलब थोड़ी सी ही बात होती है लेकिन हम पूरी तरीके से कैच कर लेते हैं कि ये पहले भी हुआ है। तो इस तरीके से वो लोग कहते हैं, अपने हिसाब से वो भी शायद सही होंगे और जो लोग मानते हैं Deja Vu को वो भी मतलब सही होंगे, क्योंकि ऐसी जो बातें हैं जैसे पी एल आर हो गया, ऑटोमेटिक राइटिंग हुआ या फिर और भी जो मतलब तरीके होते हैं, इसको कैसे है दोस्तों सब लोग जानते हैं कि इसको साइंटिफिकली कोई प्रूव नहीं कर सकता। जैसे और भी मतलब जैसे मैंने सच बोलूँ तो डॉक्टर ब्रायन विच जी ने कुछ ऐसे भी प्रूफ लोगों के सामने दिए दिए थे कि जैसे एक छोटा बच्चा जो इजिप्ट के बारे में कुछ भी नहीं जानता, उसको इजिप्शियन भाषा भी आ रही है और उसको इजिप्शियन मतलब कुछ चाली रीति जो होता है, रूढ़ रूढ़ी परंपरा, वो भी आ रही है, लेकिन फिर भी उस पर भी सवाल उठाने वाले लोग हैं, इनको और सबूत क्या चाहिए होता है। तो इस तरीके से मतलब सवाल जो उठाने वाले लोग होते हैं इसका अंत कभी भी नहीं है। इसलिए लेकिन हर एक इंसान ने मतलब मेरे जैसे इंसान ने अगर ये अनुभव किया है तो मुझे लगता है कि आपने भी ज़रूर कभी छोटा मोटा अनुभव अपने Deja Vu का किया होगा। कोई कुछ लोग तो जैसे संतोष जोशी सर जो है, जो बहुत बड़े पास्ट लाइफ रिग्रेशन थेरेपिस्ट है, तो वो जब साउथ अफ्रीका एक बार गए थे अपने काम के सिलसिले में, तो उन्होंने ये कहा है कि मैं तो पहले भी यहाँ पर आया था और उन, उनको तो पूरी बातें याद थी, जैसे यहाँ से आगे जाओ तो एक पुराना वहाँ पे चर्च लगता है, यहाँ से आगे एक बड़ा रास्ता चालू होता है, यहाँ पर पहले जैसे मतलब वैसे गांव उनको मतलब जैसे उनको पता थे कि जैसे गांव वहाँ पर थे वो तो अब नहीं, अभी थोड़ा सा मॉडर्न हो गया था। लेकिन बाद में जब उन्होंने अपना खुद का भी पी एल आर किया था तब उनको पता चला कि अरे मैं तो मतलब मेरा संबंध था उस अफ्रीके से पहले। तो इस तरीके से कुछ बातें होती है दोस्तों, मतलब Deja Vu जो है उसको हम पूरी तरीके से नकार नहीं सकते। आज की जो वीडियो है उसका एक ही उद्देश्य है बनाने का कि ऐसी जो बातें हैं वो हम तक पहुँचे, क्योंकि रेगुलर बातें हमारे साथ कभी-कभी होती है। मैं आपको जो बोल रहा था अभी रास्ता क्रॉस करने का, तो उसमें तो वो जब मेरे साथ हुआ था तब मुझे वो Deja Vu वगैरह ऐसा कुछ पता भी नहीं था, लेकिन आपके साथ भी ऐसा कुछ अगर होता है तो इसको उस परिभाषा को Deja Vu ऐसे नाम दिया है। और मैं आपको भी मतलब रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है कभी भी तो उसको आप कमेंट के ज़रिए हम सब लोगों के सामने रख सकते हैं, ताकि और भी लोगों को पता, पता चले कि ऐसे मतलब जो बातें हैं वो लोगों के साथ होती है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।